नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम डिसकस करेंगे कि निमस्टू टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, निमस्टू टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और निमस्टू टैबलेट की वज़े से क्या साइड इफेक हो सकते हैं, और यहां भी डिसकस करेंगे कि निमस्टू टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, निमस्टू एक ब्रैंड नेम है, निमस्टू टैबलेट के अंदर दो दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है, निमस्टू टैबलेट के अंदर सॉल्ट composition निमसुलाइड 100 mg और पेरासिटामोल 500 mg होता है निमस्ट्रू टैबलेट का उप्योग बुखार होने पर शरीर में दर्ध होने पर और सूजन को कम करने के लिए निमस्ट्रू टैबलेट का उप्योग किया जाता है यदि आपके शरीर पर कोई चोट लगने की वज़ह से सूजन आ गई है तो निमस्ट्रू टैबलेट दर्ध के साथ साथ सूजन को भी कम करती है निमस्ट्रू टैबलेट का उप्योग शरीर की मासपेशियों में दर्ध होने पर शरीर की हड़ियों वर शरीर के जोडों में दर्द होने पर, सिरदर्द होने पर, बुखार होने पर, दातों में दर्द होने पर, कमर के दर्द, कान के दर्द और गले के दर्द आधी कंडिशन्स में निमस्चू टैबलेट का उप्योग किया जाता है। इसके अलावा महिलाओं में मासिक धर्ण के दोरान भी दर्ध से राहत पाने के लिए निमस्टू टैबलेट का उप्योग किया जाता है। साइड इफेक्स की बात करे तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में निमस्टू टैबलेट की वजह से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं। ज्यादा लंबे समय तक या ज्यादा डोज में निमस्टू टैबलेट को लेने से किड्नी व लिवर डेमेज हो सकते हैं। और शरीर में खून की कमी हो सकती है। इसके अलावा लंबे समय तक या बार-बार निमस्टू टैबलेट का सेवन करने की वज़़ से पेट में ब्लीडिंग होने का, दिल का दौरा पढ़ने का और लगवा लगने का भी जोखिम अधिक हो जाता है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे की निमस्टू टैबलेट को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है। निमस्टू टैबलेट को खाना खाने के बाद लेना रेक्मेंडेड होता है। लेते समय क्या-क्या सामधानिया रखनी चाहिए, लगातार दस दिन से अधिक निमस्चू टैबलेट को नहीं लेना चाहिए, और 12 साल से कम उम्रत के बच्चो को निमस्चू टैबलेट को देना रेक्मेंडेट नहीं है, पेट में अलसर होने पर, पेट या आंतों में के बिना निमस्टू टैबलेट को नहीं लेना चाहिए निमस्टू टैबलेट के साथ शराप का सेवन नहीं करना चाहिए क्योंकि निमस्टू टैबलेट के साथ शराप का सेवन करने की वज़ह से पेट में ब्लीडिंग होने का जोखिम अधिक हो जाता है निमस्टू टैबले का सेवन करना recommended नहीं है इसलिए pregnant महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को निमस्चू टैबलेट को डॉक्तर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देन चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका निमस्चू टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं